BPSC को लेकर स्टूडेंट लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्या कुछ कहेगा?
भाई, ये बिहार का दुर्भाग्य है कि जब भी युवा की बात होती है, जब भी स्टूडेंट की बात होती है, कुछ ना कुछ बात ऐसी निकल के आती है जो कि पूरे परिदृश्य को संशय में डाल देता है। अब बताइए कि जो छात्र जो आंदोलन कर रहे हैं कि BPSC में जो 113 का कट ऑफ गया है, ऐसे लोग क्वालिफाई कर गए हैं जो कि प्रेजेंट नहीं थे वहाँ पे, या दस दिन पहले जो डीएसपी जो रजक जी जो छोड़ा गया है, जो संलिप्त थे पेपर सेटिंग में, मैनिपुलेशन में, उनको छोड़ा गया है। तो ये बिहार का, जैसा मैंने कहा कि दुर्भाग्य रहा है। और सरकार को, और हम मांग भी करेंगे कि सरकार को किसी बिहार के पुलिसकर्मी पे भरोसा नहीं है, हमें सीआईडी पे भरोसा नहीं है, सीबीआई की जांच हो और पूरे स्तर में जाया जाए। अगर मान लीजिए कि बच्चा आप पे आरोप लगा रहा है तो पारदर्शिता दिखाने में कोई गुरेज तो नहीं होना चाहिए। सरकार को चाहिए कि बच्चों को आप सेटिस्फाई करें, तो जांच जो है बिल्कुल तह पे हो और जो भी है दूध का दूध और पानी का पानी निकल के आए। तो मैं अपनी पार्टी के तरफ से, और मुझे लगता है कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी भी ये बात कहेंगे क्योंकि उनके संज्ञान में भी ये बात है। एक बात और जान लें रविकांत भाई कि कुछ परीक्षाएं जो होती हैं जिसको कि हम लोग मानते हैं कि फेयर एग्जाम होता है, जैसे कि यूपीएससी हो गया, स्टेट पीसीएस हो गया, आईआईटी आईएम्स हो गया, लेकिन वहाँ पे भी अगर बच्चा अगर आरोप लगाता है सरकार पे, और एक बच्चा नहीं हजारों की संख्या में बच्चे हैं जो लगाते हैं आरोप, तो, तो बिल्कुल तथ्यहीन तो होगा नहीं। तो मैं चाहूँगा कि सरकार क्या करे, जितनी शीघ्र हो यथाशीघ्र इस आरोप के सतह में जाए, नीचे जाए और मालूम करे कि आखिर बात क्या है, और ताकि बच्चे जो हैं वो खुश हो सकें।
तो क्या मुख्यमंत्री जी इसके माध्यम से पैसे की उगाही करते हैं?
देखिए, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि मुख्यमंत्री जी की संलिप्तता है डायरेक्टली, लेकिन हाँ, मुझे लगता है कि उनके पार्टी के जो नेता जो हैं वो कहीं ना कहीं ऐसे जो बिचौलिए होते हैं, जो सेटर होते हैं, उनको संरक्षण देते हैं। और जो पैसा जो कमाया जाता है, आपने देखा भी है कि BPSC का पिछले बार जो पेपर जो लीक हुआ था उसमें बहुत से जो तार गुजरे गए थे वो जदयू नेताओं के पास आ, मिले थे। तो कहीं ना कहीं पार्टी के कुछ नेता जदयू के तो मिले ही हुए हैं। और जब सरकार, जैसे कहते हैं कि जब सैया भय कोतवाल तो डर का है का, तो जब संरक्षण प्राप्त है तो जो धन की जो उगाही है वो मैं डायरेक्टली मुख्यमंत्री की बात नहीं कह सकता हूँ, लेकिन पार्टी में तो जरूर जाता होगा।
टी सी टी टी अभ्यर्थी भी लगातार आंदोलन प्रदर्शन कर रहे हैं, तो क्या यह माना जाए कि बिहार सरकार इन तमाम बातों को नहीं समझ पा रही है अभ्यर्थियों के मुद्दे?
नहीं, बिहार सरकार समझ रही है, लेकिन ना समझने का ढोंग कर रही है। अब ये बताइए कि ये जो अभ्यर्थी जो B T E T C T E T के हैं, आज से नहीं कर रहे हैं, मुझे लगता है कि छः महीने से कर रहे हैं। उसके लिए कितनी बार धरना प्रदर्शन हुआ, कितनी बार उन्होंने लाठी खाया है। तो सरकार ये चीज़ समझती नहीं है क्या कि जो चरणबद्ध तरीके में जो काम करना था, सरकार उस पर लेट लतीफ़ी का काम क्यों कर रही है? तो ये तो मैंने क्या पहले ही कहा था कि युवाओं के जो आक्रोश है वो बिल्कुल जस्टिफाइड है।
अगर सरकार जिसको कि वेलफेयर गवर्नमेंट की बात करते हैं आप, हमारा संविधान बात करता है, अगर आप समाज में विकास लेके चलते हैं और ये 55% जो युवा जो बिहार में हैं, इनका आप ऐसे अगर उनको प्रताड़ित करेंगे, उनको परेशान करेंगे, तो ये आक्रोश सड़क पर निकलेगा ही। तो ये सरकार का मुझे लगता है कि ये कमी है कि आपके युवा, मुझे लगता है कि कोई भी ऐसे राज्य में इतना युवा हर दिन प्रदर्शन नहीं करता है जितना कि बिहार में होता है। तो अगर युवा सड़क पे है तो यकीन मानिए विधानसभा में जो लोग बैठे हैं वो बिल्कुल आवारा हो चुके हैं।
अभी जिस प्रकार से 10 लाख नौकरी को लेकर विपक्ष को घेरा जा रहा है, खासकर तेजस्वी को बीजेपी की तरफ से, इसको कैसे देखते हैं?
भाई तेजस्वी यादव, मैंने कहा कि मौका परस्त राजनीतिज्ञ हैं। उन्होंने कहा था कि पहले कैबिनेट मीटिंग में पहले साइन से 10 लाख नौकरी देंगे। कहाँ गया 10 लाख नौकरी? आज जो नौकरियां जो इक्के दुक्के और हज़ार में मिल रही हैं, उनकी नियुक्ति पहले हो चुकी है। उसका पोल पट्टी जो ये उम्मीदवार हैं जिनको नियुक्ति पत्र दे रहे हैं वही खोल रहे हैं मीडिया बंधुओं के सामने। तो भाई ये क्या दिखाना चाहते हैं, किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं आप? बिहार की जनता इतनी प्रबुद्ध है कि आपका जो, जो, जो ये दाव चल रहे हैं अपना, उसके आर पार देख सकती है। तो तेजस्वी यादव हों या Nitish Kumar जी हों, दोनों सत्ता लोलुप हैं और किसी भी कीमत पे कुछ भी करके वो बस कुर्सी पे काबिज रहना चाहते हैं।